हाँ जी बच्चों, अब हम इंडिफरेंस कर्व पे क्वेश्चन नंबर 4 पे आ गए हैं और क्वेश्चन नंबर 4 हमारा है why MRS diminishing. MRS stand for marginal rate of substitution. तो क्वेश्चन आपका ये है कि marginal rate of substitution diminishing क्यों होता है, और आपको पहले ही क्लियर हो चुका है कि एमआरएस किसे कहते हैं, जो कि हमने क्वेश्चन नंबर 3 में डिस्कस किया था कि सेक्रीफाइसिंग रेट को एक, एक कमोडिटी को जब हम कंजम्पशन बढ़ाते हैं और अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को हम सेम रखने के लिए हमें दूसरी कमोडिटी का कंजम्पशन को हमें कम करना होता है। तो जो हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं या जो हमारा सेक्रीफाइसिंग रेट है उसको हम एमआरएस कहते हैं। तो बच्चे यही मेरा क्वेश्चन है कि why MRS is diminishing, MRS क्यों डिमिनिशिंग होता है। क्लियर है हमारा क्वेश्चन ये है आपके साथ में। तो why MRS is diminishing, तो बच्चे एमआरएस हमारा जो है वो क्यों गिर रहा होता है। तो आपका इसके आंसर के लिए आप सबसे पहले आपको ये देखा होगा आपने कि हमने यहाँ पर दो कमोडिटी के कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन कर रहे हैं और दो कमोडिटी का हम जब कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन कर रहे हैं जिसमें हमने दो चीजें ली हैं, एक एप्पल और एक बनाना, और एक पी कॉम्बिनेशन में आपने देखा कि एप्पल हमारे पास में एक था और बनाना हमारे पास में 15 था। तो आप देख रहे हैं कि एप्पल की इंपॉर्टेंस कंपेटिवली बनाना से ज्यादा था हमारे पास में। तो हम और हमारी कंडीशन ये रही कि हमें अपना सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रखना है। तो बच्चे हमने जैसे ही एप्पल की एक और यूनिट का कंजम्पशन करा तो हमें अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए हमें बनाना भी सेक्रीफाइस करना पड़ा, लेकिन हमें बनाना सेक्रीफाइस करना पड़ा तो आपने इस चीज पे फोकस किया होगा कि हमने जब सिर्फ एक एप्पल गेन करा तो हमने सिर्फ एक बनाना ही सेक्रीफाइस नहीं किया बल्कि ज्यादा बनाना सेक्रीफाइस किया। क्यों? क्योंकि एक एप्पल से हमें जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है कंपेटिवली एक बनाना के कंपेटिवली ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है। और सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए यह हिसाब तो हमें रखना होगा कि हम जितना रिसीव करेंगे उतना ही हम सेक्रीफाइस भी करेंगे, तभी हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रह सकता है। तो एक एप्पल हमारा किस थ्योरी पे काम करता है? ये इस थ्योरी पे काम करता है जो हमारे पास पे स्केरसिटी होती है, जो कम अवेलेबल है उसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा होती है और जो ज्यादा अवेलेबल है उसकी इंपॉर्टेंस कम होती है। इसीलिए एक एप्पल से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल एक बनाना के कंपेटिवली क्या रहा, ज्यादा रहा। तो जब आपको एक एप्पल आया तो उससे आपको जो एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला और एक बनाना से सेटिस्फेक्शन लेवल कंपेटिवली कम मिलता है तो आपने ज्यादा बनाना सेक्रीफाइस किया वहां पे। अगर आप वहां पर 5 बनाना आप सेक्रीफाइस कर रहे हैं। नेक्स्ट टाइम क्या हुआ, जब आपने एक और एप्पल आप क्यू कॉम्बिनेशन पे गए क्यू से आप पी से आप क्यू पे गए, देन क्यू से आप आर पे गए, तो आपने एक और एप्पल का कंजम्पशन करा। अब आपको पता है बिकॉज ऑफ, सबसे बड़ा रीजन यही है, because of law of diminishing marginal utility. क्या होता है इसका मतलब? इसका मतलब ये होता है कि किसी भी कमोडिटी का कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करते चले जाओगे तो नेक्स्ट यूनिट से जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा वो लास्ट यूनिट के कंपेरेटिवली कम मिलेगा। क्यों? क्योंकि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल किन चीजों पे डिपेंड करता है? हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है। जितनी ज्यादा हमें नीड्स होती है, चीज हमें उतनी ज्यादा ही सेटिस्फाइड करती है। जितनी कम नीड्स होगी उतनी ही कम सेटिस्फाइड करेगी। अगर हमें नीड्स नहीं है तो हमें सेटिस्फाइड नहीं करेगी। तो हमारे, क्योंकि आप देखते हैं कि सेम पानी का क्वालिटी आपके घर में है, तो कभी-कभी एक गिलास पानी से आपको बहुत सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है, कभी उसी सेम एक क्वालिटी से आपको कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है। क्यों? क्योंकि आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है। तो इसी तरीके से आप जैसे ही कॉम्बिनेशन पी से क्यू, क्यू से आर पर जब आप एक और एप्पल का कंजम्पशन कर रहे हो, तो because of law of diminishing marginal utility आपका जो है क्या, आप जब एक एप्पल का कंजम्पशन कर लेंगे तो एक एप्पल का कंजम्पशन करने के बाद जब आप सेकंड एप्पल का कंजम्पशन करेंगे तो आपकी नीड्स कुछ फुलफिल ऑलरेडी हो चुकी होगी, अब आपकी नीड्स कम रहेगी, और जब अब आपकी नीड्स कम रहेगी तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल भी कम मिलेगा, नेक्स्ट एप्पल से और कम सेटिस्फेक्शन मिलेगा। तो इसको कहते हैं because of law of diminishing marginal utility. किसी भी कमोडिटी का कंटिन्यूअसली अगर आप कंजम्पशन करते चले जाएँगे तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका लास्ट यूनिट के कंपेरेटिवली कम होगा, क्योंकि आपकी नीड्स पहले कंपेरेटिवली कम हो जाती है, तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम होगा। तो आप, आप इस चीज को देखिए, स्टार्टिंग में जो फर्स्ट एप्पल आपको सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा था, क्या सेकंड एप्पल भी वही सेटिस्फेक्शन लेवल देगा? नहीं। क्या थर्ड एप्पल भी वही सेटिस्फेक्शन लेवल देगा? नहीं। तो नेक्स्ट टाइम अगर आप एक और एप्पल का कंजम्पशन करते हैं तो लास्ट के कंपेरेटिवली कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है, बट मिला है सेटिस्फेक्शन लेवल, बट लास्ट के कंपेरेटिवली कम मिला है। तो आप लास्ट जितना सेक्रीफाइस नहीं करेंगे, क्योंकि आपको अपना सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखना है, और सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए आपको यह हिसाब किताब रखना होगा कि जितना आएगा, जितना आप रिसीव करेंगे, उतना ही आप सेक्रीफाइस भी करेंगे। तो अब नेक्स्ट एप्पल आपको लास्ट के कंपेरेटिवली कम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, तो आप सेक्रीफाइस भी पहले जितना आप नहीं कर सकते हैं, इससे आपको लॉस हो जाएगा। इसलिए आप नेक्स्ट टाइम सेक्रीफाइस 5 बनाने के आप जगह आप 4 बनाना सेक्रीफाइस करेंगे। देन आप नेक्स्ट एप्पल का कंजम्पशन करेंगे तो वो पहले से भी कम सेटिस्फेक्शन लेवल आपको देगा। अब वो आपको पहले से भी कम सेटिस्फेक्शन लेवल वहाँ पर देगा नेक्स्ट एप्पल। तो आप अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए आप पहले जितना सेक्रीफाइस नहीं कर सकते, अब आपको पहले से कम सेक्रीफाइस करना होगा। सेक्रीफाइस तो करना है, तो ये भी देखना है कितना आ रहा है, उस हिसाब से आपको जाएगा, तभी तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा।
तो हर नेक्स्ट एप्पल लास्ट से कंपेरेटिवली कम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, इसीलिए आप जो है पहले से कम सेक्रीफाइस करना पसंद करेंगे, जितना आपको आएगा उतना सेक्रीफाइस करना पसंद करेंगे। तो कम आया तो कम सेक्रीफाइस करोगे, इसलिए बनाना आप 3 सेक्रीफाइस करोगे। तो जो आपका सेक्रीफाइसिंग रेट है 5 4 3, ये डिमिनिशिंग नेचर का है। क्यों? Because of law of diminishing marginal utility. Clear है बच्चे? आइए जरा इसी को देखते हैं थ्योरी में क्या लिखा हुआ है। Why MRS diminishing? MRS falls because of the law of diminishing marginal utility. देखिए MRS falls because of law of diminishing marginal utility. In the given example of apples and bananas, एक एग्जाम्पल लिया हमने एप्पल का और बनाना का। Combinations P has only one apple. Combination P पे हमारे पास है only one apple and therefore apple is relatively more important than banana. Clear है? Due to this, the consumer is willing to give up more banana for an additional apple. तो एप्पल की इंपॉर्टेंस ज्यादा है, इसी की वजह से वो एक एप्पल की जगह पर ज्यादा बनाना सेक्रीफाइस करेगा। But as he consume more and more of apple, continuously अगर एप्पल का कंजम्पशन करेगा तो his marginal utility from apple keeps on decline. अगर वो एप्पल का कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करेगा तो एप्पल से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होगा? कंटिन्यूअसली आपका डिक्लाइन आपका रहेगा। As a result he is willing to give up less and less of bananas for each apple. इसी की वजह से वो अब नेक्स्ट टाइम ईच एप्पल के लिए कम बनाना सेक्रीफाइस करना वो चाहेगा। तो आपका सेक्रीफाइसिंग रेट डिमिनिशिंग है, जिसको हम एमआरएस डिमिनिशिंग भी बोलते हैं। तो जरा देख लीजिए क्या है, MRS falls because of the law of diminishing marginal utility. पहले लाइन में ये मिल गया। In the given example of apples and banana, example लिया हमने एप्पल और बनाना का एग्जांपल हम ले रहे हैं यहां पर भी। Combinations P has only one apple and therefore apple is relatively more important than banana. क्यों? क्योंकि एप्पल हमारे पास में स्केयर है तो इसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा रहेगी। Due to this the consumer is willing to give up more banana. तो सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए हमारे पास में एक एप्पल के कंपेरेटिवली ज्यादा बनाना सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, क्योंकि एक एप्पल से हमें सेटिस्फेक्शन लेवल बनाना कंपेरेटिवली ज्यादा मिल रहा है। For an additional apple, but as he consume more and more of apples, his marginal utility from apples keeps, uh, keeps on decline. तो law of diminishing marginal utility की वजह से जैसे जैसे वो एप्पल का कंजम्पशन करता चला जाएगा उसका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होने लग जाएगा, डिक्लाइन होने लग जाएगा। As a result he is willing to give up less and less of banana for each apple. और रिजल्ट क्या होगा, वो कम से कम वो जो है वो सेक्रीफाइस करना वो पसंद करेगा। क्लियर है बच्चे? तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर कौन सा था, क्वेश्चन नंबर हमारा 4 था।
हाँ जी बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ गए हैं और क्वेश्चन नंबर फाइव है explain the properties of indifference curve. तो यहाँ पर आपको इंडिफरेंस कर्व की प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करना है। इसको आप ये भी कह सकते हैं feature, explain the feature of indifference curve, मतलब इंडिफरेंस कर्व में क्या-क्या चीजें होती हैं, उस कर्व के क्या-क्या फीचर्स हैं, उस कर्व के क्या-क्या प्रॉपर्टीज हैं इंडिफरेंस कर्व के, उन प्रॉपर्टीज पे डिस्कशन है हमारा। क्लियर है? तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है ये हमारा, explain the properties of indifference curve. तो बच्चे फर्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास में है indifference curve are always convex to the origin. तो फर्स्ट प्रॉपर्टी है, आपके नोट्स में आप देखेंगे इस चीज को कि आपको अंडरलाइन जरूर करना है, आपको अंडरलाइन जरूर करना है। क्लियर है बच्चे? इसका ध्यान रखिए। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है हमारा, इस चीज का ध्यान रखें आप कि फर्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास में है indifference curves are always convex to the origin. ये फर्स्ट प्रॉपर्टी है। बच्चे कॉन्वेक्स क्या होता है, आप देखते हैं दो तरीके के लेंस देखते हैं आप। क्लियर है? मैं इसको एक डायग्राम से समझाता हूं आपको पहले, फिर हम थ्योरी पर आएंगे। ठीक है बच्चे, आप दो तरीके के लेंस देखते हैं। क्लियर है ना? जरा सबसे पहले इंडिफरेंस कर्व के डायग्राम की बात करूं मैं, तो आइए जरा फर्स्ट देखें आप, क्या ये इंडिफरेंस कर्व का डायग्राम है? अगर है तो क्यों है, और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है, ये जरा मुझे पहले रीजन बताएं आप। तो फर्स्ट डायग्राम पे आए, हम डायग्राम से इस थ्योरी को फिर बाद में हम एक्सप्लेन करेंगे, पहले आप डायग्राम के ऊपर डिस्कस कीजिए। क्या इंडिफरेंस कर्व का ये डायग्राम है? अगर है तो क्यों है, और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है? एक स्टूडेंट कहता है कि सर ये है, एक स्टूडेंट ने कहा सर ये है, मैंने उससे पूछा कि क्यों है, तो उनका रीजन क्या आता है, ये आता है सर क्योंकि अगर हम एक का कंजम्पशन इंक्रीज कर रहे हैं और हमें सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखना है तो हमें दूसरी कमोडिटी का कंजम्पशन हमें डिक्रीज करना पड़ेगा। तो यहां पर अगर हम ऑब्जर्व करें तो आप देखें कि फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास पे ए और ये बी कमोडिटी है। अगर ए का कंजम्पशन बढ़ाते हैं, अगर हम एप्पल का, देन बी सेक्रीफाइस कर रहे हैं, ए का कंजम्पशन बढ़ाते हैं तो बी सेक्रीफाइस कर रहे हैं, ए का कंजम्पशन बढ़ाते हैं तो बी सेक्रीफाइस कर रहे हैं, है ना। तो एक का कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं और अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें दूसरे को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। क्लियर है बच्चे? तो यहां पर ये डायग्राम रिप्रेजेंट कर रहा है कि जैसे ही आप एक गुड्स का कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं तो दूसरे का आपका क्या हो रहा है, दूसरे का आप यहां पर सेक्रीफाइस भी आप कर रहे हैं। तो इसके अकॉर्डिंग बच्चा कह रहा है कि सर ये आईसी को रिप्रेजेंट करता है।
लेकिन बच्चे आपको एक चीज तो ध्यान रहा कि अगर हम एक का कंजम्पशन बढ़ाते हैं और सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए दूसरे को सेक्रीफाइस करते हैं, ये बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है। लेकिन आप एक और बात इसमें भूल गए हैं, वो आप ये भूल गए हैं कि दूसरे को जो सेक्रीफाइस करते हैं वो क्या इक्वल रेट से सेक्रीफाइस करते हैं। मतलब फर्स्ट एप्पल के लिए जितना बनाना सेक्रीफाइस करा, नेक्स्ट टाइम उसी एक एप्पल के लिए आप फिर से उतना ही बनाना सेक्रीफाइस कर रहे हैं। क्या अगर ऐसा करेंगे तो क्या आपका सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रह सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि एक एप्पल के लिए पहले अगर आपने इतना बनाना सेक्रीफाइस करा, नेक्स्ट टाइम उसी एक एप्पल को अगर आप कंजम्पशन करते हैं तो आपकी नीड्स कम होने की वजह से आपको नेक्स्ट एप्पल आपको सेटिस्फेक्शन लेवल कम देगा। इसको कहते हैं because of law of diminishing marginal utility. तो अब नेक्स्ट एप्पल पहले से कम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, तो आप कैसे पहले जितना सेक्रीफाइस कर सकते हैं? और अगर आपने पहले जितना सेक्रीफाइस कर दिया तो आपको आया पहले से कम और गया पहले जितना ही, तो आपको ऑल ओवर लॉस हो जाएगा। तो सेटिस्फेक्शन लेवल सेम कहां रहेगा, जबकि इंडिफरेंस कर्व सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रिप्रेजेंट करता है। तो यहां पर आपको ये पता लग गया कि सेम रेट से सेक्रीफाइस कर रहा है। ये तो ठीक है कि अगर एक गेन करेगा तो दूसरा क्या करेगा, दूसरा यहां पर वो सेक्रीफाइस करेगा। ये बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है, मैं भी आपकी इस बात से एग्री करता हूं कि सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रखना है, लेकिन हर बार उतना ही सेक्रीफाइस कर रहा है तो क्या हर next apple same satisfaction level दे रहा है? नहीं, पहले से कम दे रहा है because of law of diminishing marginal utility. तो पहले से कम सेक्रीफाइस होना चाहिए। अगर आपके पास में सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रखना है तो आपको ये हिसाब रखना पड़ेगा, मेरे पास तो जितना आएगा उतना ही मैं इसको सेक्रीफाइस करूंगा। तो पहला आया सेक्रीफाइस भी कर दिया, satisfaction level same, next time जो आएगा पहले से कम आएगा because of law of diminishing marginal utility, पर सेक्रीफाइस आप सेम रेट से कर रहे हो तो आपको तो आया कम और गया पहले जितना, तो आपको तो लॉस हो जाएगा। तो फर्स्ट डायग्राम इसका नहीं है, इसे कहते हैं स्ट्रेट लाइन। तो स्ट्रेट लाइन तो डायग्राम तब पॉसिबल हो पाता, कब पॉसिबल हो पाता, जब हमारा एमआरएस कांस्टेंट होता, मतलब सेक्रीफाइसिंग रेट क्या होता, कांस्टेंट होता। क्लियर है, समझ रहे हैं इन चीजों को? तो जब हमारा एमआरएस कांस्टेंट होता है तो इंडिफरेंस कर्व अगर होता है, ऐसे होता नहीं है, अगर होता मान लो आप एमआरएस हमारा कांस्टेंट होता, अगर हमारा सेक्रीफाइसिंग रेट कांस्टेंट होता, सेम रेट से सेक्रीफाइस कर रहा होता, तो आप कह सकते हैं कि आईसी स्ट्रेट लाइन बनेगा, अदरवाइज नहीं बनेगा। बट ऐसा एक्चुअल में नहीं है। ये चीज क्लियर हुई आपको? क्लियर है? स्ट्रेट लाइन के लिए आपको पता लग गया क्या होना चाहिए, एमआरएस कांस्टेंट होना चाहिए। बट एमआरएस कांस्टेंट होता नहीं है, इसलिए आईसी का हम ये डायग्राम भी नहीं रखेंगे। कई बार वन मार्क्स में क्वेश्चन आ जाता है आपका कैसे कि आपका जो है आईसी स्ट्रेट लाइन है तो इसके लिए क्या होना चाहिए, एमआरएस। तो एमआरएस कांस्टेंट होना चाहिए, तभी आपका आईसी स्ट्रेट लाइन होगा, इंडिफरेंस कर्व स्ट्रेट लाइन होगा। तो ऑब्जेक्टिव में इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। क्लियर है बच्चे? चलिए फिर डायग्राम नंबर टू पे एक स्टूडेंट कहता सर डायग्राम नंबर टू है, आईसी का डायग्राम, इंडिफरेंस कर्व को डायग्राम नंबर 2 रिप्रेजेंट कर रहा है। मैं कहता हूं कैसे, बच्चा कहता है सर क्योंकि हम अगर एक कमोडिटी का कंजम्पशन करते हैं और सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए फिर दूसरे को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, जैसे कि डायग्राम नंबर 2 रिप्रेजेंट कर रहा है। कैसे, जरा देखते हैं। एक एप्पल है और ये बनाना है, सेम एप्पल है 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 और ये बनाना है। क्लियर है? अब आप देखिए बच्चा कह रहा है कि एक एप्पल को गेन कर रहा है तो बनाना क्या हो रहा है, बनाना सेक्रीफाइस हो रहा है। तो सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए अगर हम एक कमोडिटी कंजम्पशन बढ़ाते हैं तो दूसरे का हमें कंजम्पशन क्या करना पड़ेगा, दूसरे कंजम्पशन हमें यहां पर कम करना पड़ेगा। एक स्टूडेंट यहां पर ये थियरी अपनी दे रहा है। क्लियर है बच्चे? क्लियर है? तो यहां पर ठीक है, मैं आपकी इस बात से एग्री जरूर करता हूं कि सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखना है, तो अगर हम एक का कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं तो हमें दूसरे का कंजम्पशन क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। क्लियर है? लेकिन आप देखें यहां पर एक चीज तो आपको पता है, पर दूसरी चीज का आप फिर से वही बात करिए, आपने दूसरी चीज का ध्यान नहीं रखा आपने। देखिए सेक्रीफाइस क्या कर रहा है, इतना, फिर नेक्स्ट टाइम ज्यादा, फिर नेक्स्ट टाइम ज्यादा, फिर नेक्स्ट टाइम और ज्यादा। तो हर बार जो सेक्रीफाइस कर रहे हैं इसमें लास्ट के कंपेटिवली ज्यादा सेक्रीफाइस कर रहे हैं। तो एक एप्पल आया, सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, बनाना सेक्रीफाइस करा। दोबारा एक एप्पल आया, सेटिस्फेक्शन लेवल आपको पता है कि आपको पहले से कम मिला है, बट आप सेक्रीफाइस क्या कर रहे हो, पहले से ज्यादा सेक्रीफाइस कर रहे हो, आया कम, सेक्रीफाइस पहले से ज्यादा, ये तो आपको लॉस हो जाएगा। तो सेटिस्फेक्शन लेवल सेम कहां से रहेगा? क्लियर है ना? तो ये तो सेक्रीफाइसिंग रेट इंक्रीजिंग है, एमआरएस इंक्रीजिंग है। और इस शेप को बच्चे कनकेव कहते हैं। आप लेंस को देखते हैं, लेंस होता है ना, आपने पढ़ा होगा टेंथ में एक लेंस कनकेव इस तरीके का, टेंथ क्लास में साइंस में पढ़ा होगा आपने कनकेव लेंस। तो ये ओरिजिन की पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो आपको कैसा नजर आएगा, कनकेव LIKE दिस। अगर ओरिजिन की तरफ से देंगे तो कनकेव होगा, अंदर की तरफ होगा, concave to the origin, origin की तरफ से देखो तो ये कनकेव टू द ओरिजिन हो गया। जबकि ऐसा आईसी कर्व कभी हो ही नहीं सकता है, क्योंकि ये तो क्या कह रहा है, ये एक बात तो सही कह रहा है कि अगर हम एक कमोडिटी कंजम्पशन बढ़ाते हैं और सेटिस्फेक्शन लेवल को हमें सेम रखना है तो हमें दूसरे कमोडिटी कंजम्पशन को क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। ये बात ठीक कहता है, पर दूसरी तरफ ये, ये भी कह रहा है, इसका भी ध्यान रखो कि अगर हम एक एप्पल को गेन कर रहे हैं तो हमने बनाना सेक्रीफाइस करा, नेक्स्ट टाइम अगर हमने एक एप्पल गेन करा तो हमने पहले से ज्यादा बनाना सेक्रीफाइस करा, जबकि नेक्स्ट टाइम वाला एप्पल तो पहले से भी कम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है और सेक्रीफाइस आप पहले से कम करने की जगह पहले से ज्यादा कर बैठे, ये तो पूरा पूरा आपको लॉस होगा। तो कहां से आपका सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा? और जबकि indifference curve represent various combination of two goods which gives equal level of satisfaction of the consumer. Indifference curve पे कोई भी कॉम्बिनेशन ले लो, सेम सेटिस्फेक्शन लेवल रिप्रेजेंट करता है। पर अगर आप इस तरीके से चलेंगे ना, अगर आप इस तरीके से चलेंगे तो मैं नहीं खेलूँगा। इस तरीके से अगर आप चलेंगे तो आपका जो सेटिस्फेक्शन लेवल है बच्चे वो क्या हो जाएगा, वो आपका कम हो जाएगा। क्लियर है? समझ में आई नहीं है आपको? क्लियर है? समझ रहे हैं इन चीजों को आप? क्लियर है बच्चे? तो यहाँ पर आप देखिएगा ऐसे तो भैया बात नहीं बनेगी, तो ये डायग्राम भी गलत है, तो क्रॉस मार दें। तो कई बार ऑब्जेक्टिव में आ जाता है कि इंडिफरेंस कर्व के कॉन्केव होने के लिए क्या होगा नहीं, अगर कॉन्केव करेंगे तो क्या इसका मतलब है, MRS is increasing, sacrificing rate increasing, पहले से ज्यादा सेक्रीफाइस कर रहा है। ध्यान रखेंगे इन पॉइंट्स को, लिख लेंगे इस पॉइंट्स को कहीं पे। आगे देखें आप, क्या ये डायग्राम है? एक बच्चा कहता है सर ये डायग्राम है, डायग्राम नंबर थर्ड। कैसे? बच्चा कहता है कि सर एक का कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं तो सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए हमें दूसरे का कंजम्पशन क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। तो आइए जरा चेक करते हैं उस बच्चे की बात को, उसकी बात पर कितनी सच्चाई है। दिस, दिस, दिस। तो देखें यहाँ पर एप्पल बढ़ा रहे हैं, सेक्रीफाइस कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है एक पॉइंट तो कि सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए अगर हम एक का कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं तो दूसरे का कंजम्पशन हमें क्या करना पड़ेगा, दूसरे कंजम्पशन बच्चे हमें यहाँ पर कम करना पड़ेगा। ये बात तो आपको बिल्कुल, आपकी ये बात बिल्कुल सही है, इस बात को मैं एग्री करता हूँ, इस बात को मैं मानता हूँ। क्लियर है? और दूसरी तरफ इसमें एक बात और भी कह रहा है ये बच्चा कि सर जितना पहले सेक्रीफाइस किया है ना, नेक्स्ट टाइम उससे कम सेक्रीफाइस करेंगे। मैंने बोला क्यों? कि सर देखिए एक एप्पल के लिए हमने सेक्रीफाइस करा, नेक्स्ट टाइम एक एप्पल और कंजम्पशन करेंगे तो कंटिन्यूसली कंजम्पशन हो रहा है, हमारी नीड्स अब कम है, हमें सेटिस्फेक्शन लेवल कम मिलेगा। इसको कहते हैं because of law of diminishing marginal utility. तो अगर हमें सेटिस्फेक्शन लेवल को पहले जितना बनाए रखना है तो हमें ये हिसाब करना होगा, आया जितना उतने सेक्रीफाइस करेंगे, तो अब आ कम रहा है, सेक्रीफाइस भी कम करेंगे, तो हम पहले से कम सेक्रीफाइस करेंगे। दोनों ही बातों को रिप्रेजेंट कर रहा है ये, तो एक को गेन करा, दूसरा सेक्रीफाइस, ऊपर से डिमिनिशिंग रेट से, सेक्रीफाइसिंग रेट क्या है, डिमिनिशिंग रेट है। तो आपका यहाँ पर ये जब अगर आप इसको, ये कैसा लेंस है, इस लेंस को कॉन्वेक्स कहते हैं ना बच्चे, इस लेंस को, तो टू द ओरिजिन देखो क्या है, ये, ये उभरा हुआ है, तो ये क्या है, ये कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन। तो ये कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन क्यों होता है, बिकॉज ऑफ डिमिनिशिंग एमआरएस, क्योंकि यहाँ पर एमआरएस क्या डिमिनिशिंग है, और आईसी कर्व में इस प्रॉपर्टी को, इस फीचर को लाना बहुत जरूरी है, तभी वो पूरा का पूरा आईसी कर्व में इक्वल सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट करेगा। क्लियर है? तो यहाँ पर इस कर्व को सेलेक्ट करा, ये गलत हुआ, ये गलत हुआ और ये पास हुआ। तो इंडिफरेंस कर्व क्या होता है, कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन। क्यों? बिकॉज ऑफ डिमिनिशिंग एमआरएस। और एमआरएस डिमिनिशिंग क्यों होता है? Because of law of diminishing marginal utility. Clear है बच्चे, समझ रहे हैं इन चीजों को? चलिए जरा पढ़ते हैं इसके अंदर क्या है। Indifference curves are always convex to the origin, हमेशा कन्वेक्स टू द ओरिजिन होता है। Indifference curve is convex to the origin because of diminishing MRS. MRS क्या हो रहा है, पहले कंपेरेटिवली कम सेक्रीफाइस कर रहा है। MRS declines continuously because of the law of diminishing marginal utility.
When the consumer consumes more and more of apple, his marginal utility from apple keeps on declining and he is willing to give up less and less of banana for each apple. समझ रहे हैं आप इन चीजों को? मैं एक बार और रिपीट कर देता हूं, जरा समझते हैं इस चीज को दोबारा से। Indifference curve is convex to the origin because of diminishing MRS. क्यों ओरिजिन की तरफ कन्वेक्स है? क्योंकि एमआरएस हमारा डिमिनिशिंग होता है। कांस्टेंट होता तो स्ट्रेट लाइन होता, इंक्रीजिंग होता तो कनकेव होता, बट ये कन्वेक्स क्यों है? क्योंकि एमआरएस डिमिनिशिंग है। एमआरएस डिक्लाइंस कंटिन्यूअसली, लगातार गिरता रहता है सेक्रीफाइसिंग रेट। क्यों? Because of law of diminishing marginal utility. When the consumer consumes more and more of apple, his marginal utility, जैसे से वो लगातार एप्पल का कंजम्पशन करता चला जाएगा, his marginal utility from apple, जो एप्पल से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल है, कीप ऑन डिक्लाइन, वो लगातार गिरता चला जाएगा। And he is willing to give up, और वो फिर चाहेगा कि मैं अब कम सेक्रीफाइस करूं क्योंकि मेरे पास कम आ रहा है, जिससे सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहे। He is willing to give up less and less of banana for each apple. Clear है? डायग्राम आपको जब पेपर में अटेम्प्ट करेंगे तो इन दो डायग्राम को नहीं रखना है आपको, ये डायग्राम बनाना है और थ्योरी आपको एक्सप्लेन करनी है। क्लियर है? कन्वेक्स बना के दिखाना है आपको। समझ गए बच्चे? हाँ जी बच्चों, अब हम आते हैं इंडिफरेंस कर्व के प्रॉपर्टी नंबर टू पे, और ये प्रॉपर्टी नंबर टू है इंडिफरेंस कर्व स्लोप डाउनवर्ड। तो आपका ये कह रहा है कि इंडिफरेंस कर्व का जो स्लोप है वो डाउनवर्ड होता है, नीचे की तरफ होता है, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बच्चे आपको एक चीज अच्छे से अब तक क्लियर हो चुकी है कि हम अपना अगर एक कॉम्बिनेशन में अगर हम एक कमोडिटी का कंजम्पशन अगर हम बढ़ा दें और हमें अपना सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रखना है तो हमें दूसरे कमोडिटी के कंजम्पशन को कम करना होगा। तो आप जरा समझिए, एक चीज अगर इंक्रीज हो रही है तो दूसरी फिर डिक्रीज हो रही है, जिससे क्या हो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहे। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अभी तक आपने ये समझा है कि अगर हम एक कमोडिटी का कंजम्पशन बढ़ा देते हैं तो हमारा टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए हमें दूसरी तरफ से सेक्रीफाइस भी करना होगा, जिससे कि हमारा टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहे। अगर हम एक कमोडिटी कंजम्पशन बढ़ा देते हैं तो हमारा टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल बढ़ जाता है और हमें पहले जितना रखने के लिए दूसरी कमोडिटी का कंजम्पशन हमें क्या करना चाहिए, कम करना चाहिए, सेक्रीफाइस करना चाहिए। तो आप समझिए, एक अगर इंक्रीज हो रहा है तो दूसरा डिक्रीज होगा, तभी सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा सेम रह पाएगा। तो यहां पर दोनों में देखिए आपका इनवर्स रिलेशन है, एक बढ़ रहा है दूसरा कम हो रहा है, एक इंक्रीज एक डिक्रीज, नेगेटिव रिलेशन भी कहते हैं इसको, इसको इनवर्स रिलेशन भी कहते हैं। तो कब जब भी आपका नेगेटिव रिलेशन हो दो चीजों में तो उसमें हम जो है नेगेटिव स्लोप बनता है, और नेगेटिव स्लोप क्या होता है, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड होता है, क्योंकि left to right downward slope ही ये रिप्रेजेंट करेगा कि अगर एक बढ़े तो दूसरा कम हो।
अदरवाइज अगर आप इसको देख लें फर्स्ट, ये अपवर्ड है, लेफ्ट टू राइट अपवर्ड है, तो यहाँ पर लेफ्ट टू राइट अपवर्ड में क्या होता है कि दोनों में सेम डायरेक्शन में चेंज आता है, एक इंक्रीज हुआ तो देखिए दूसरा भी इंक्रीज हो रहा है। यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, यहाँ पर आपका good, goods B and goods X, और ये भी आपका क्या है, ये लिखना बड़ा जरूरी है एग्जाम में, goods B and goods X. Clear है? तो देखिए अगर एक का कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं तो दूसरे कंजम्पशन भी बढ़ रहा है। तो यहाँ पर जबकि ऐसा नहीं होता है इंडिफरेंस कर्व में, तो कभी भी ये जो डायग्राम है अपवर्ड स्लोप का नहीं होगा, डाउनवर्ड स्लोप में ऐसा होता है, इसको नेगेटिव स्लोप भी कहते हैं। एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आया दूसरे में उसके अपोजिट चेंज आएगा। और इंडिफरेंस कर्व के केसेस में हम अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए अगर हमारे एक कमोडिटी कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं तो दूसरे का कंजम्पशन हमें क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। तो यहाँ अगर आप देखें ये बी और ये एक्स, एक का कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं तो दूसरे का कंजम्पशन कम हो रहा है, एक का बढ़ा रहे हैं दूसरे का कंजम्पशन कम हो रहा है, एक का बढ़ा रहे हैं दूसरे का कंजम्पशन हमारा कम हो रहा है। क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं इस चीज को? तो ये इंडिफरेंस कर्व में ये इसलिए डाउनवर्ड होता है, डाउनवर्ड ये बताता है कि अगर एक में जिस डायरेक्शन में चेंज आएगा दूसरे में उसके अपोजिट चेंज आएगा। तो डाउनवर्ड स्लोप इस चीज को रिप्रेजेंट करता है कि सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए एक कमोडिटी कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं तो दूसरे कमोडिटी कंजम्पशन हमें कम करना पड़ेगा, जिससे हमारा टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल क्या बना रहे, सेम बना रहे। क्लियर है? आइए जरा थ्योरी पर नजर मारते हैं इसके कि थ्योरी क्या कहती है। इंडिफरेंस कर्व क्वेश्चन हमारा explain the properties of indifference curve. अब इसमें हम प्रॉपर्टी नंबर 2 पे आ गए हैं जो कहता है इंडिफरेंस कर्व स्लोप्स डाउनवर्ड। क्या कहना चाहता है ये? It implies that as a consumer consumed more and one goods, एक गुड्स का ज्यादा कंजम्पशन कर रहा है, he must consume less of the other good. It happens because it the consumer decided to have more units of one goods, say apple, he will have to reduce the number of units of another good, say banana, so that the total utility remains the same. Clear है बच्चे? चलिए जरा इसको एक बार और इस पर देख लेते हैं क्या कहना चाहता है। Indifference curve slope downward. It implies that as a consumer consumes more of one goods, अगर कंज्यूमर किसी एक गुड्स का कंजम्पशन ज्यादा करता है, he must consume less of the other goods, तो उसको मस्ट है कि उसके लिए कि उसको दूसरे गुड्स का कंजम्पशन कम करना पड़ेगा। It happens because if a consumer decide to have a more units of one goods say apples, अगर कंज्यूमर ने डिसाइड करा कि वो एप्पल का एक यूनिट का कंजम्पशन करना चाहता है, he will have to reduce to number of units of another goods से बनाना, तो उसको दूसरे गुड्स का यूनिट्स को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, so that the total utility remains the same, जिससे कि टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल क्या बना रहे है उसका सेम बना रहे। क्लियर है बच्चे? तो ये था हमारा प्रॉपर्टी नंबर 2।
हाँ जी बच्चों, अब हम अपने क्वेश्चन नंबर 5 explain the property of indifference curve पर अब हम इसकी प्रॉपर्टी नंबर 3 को पढ़ने जा रहे हैं। और प्रॉपर्टी नंबर 3 क्या है? Higher indifference curves represent higher level of satisfaction. तो इंडिफरेंस कर्व में आपका जितना वो ऊंचा होगा, जितना वो हायर होगा अपने ओरिजिन से, उस पर सेटिस्फेक्शन लेवल उतना ही ज्यादा होगा। बच्चे ध्यान रहे, एक इंडिफरेंस कर्व पे कहीं भी चले जाओ, आपको किसी भी पॉइंट पे चले जाओ, एक इंडिफरेंस कर्व पे आपको सेटिस्फेक्शन लेवल सेम मिलेगा। लेकिन अगर आप हायर इंडिफरेंस कर्व पे जाते हैं तो सेटिस्फेक्शन लेवल आपका हायर हो जाएगा। क्यों होगा, कैसे होगा, आइए जरा इसके डायग्राम से समझते हैं हम। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए IC1, IC2 और IC3, तीन इंडिफरेंस कर्व मैंने लिया है। IC1 से हायर इंडिफरेंस कर्व IC2 है और IC2 से हायर इंडिफरेंस कर्व IC3 है। अब मैं दो पॉइंट की बात कर रहा हूं, यहां पर मैं पॉइंट ए और पॉइंट बी की बात कर रहा हूं। First of all point A पे देखें कि आप जो बंडल कॉम्बिनेशन को हम क्या कहते हैं, बंडल भी कहते हैं। दो कमोडिटी का जो कॉम्बिनेशन है इसको हम बंडल भी कहेंगे। तो आप देखिए जो पॉइंट ए है इस पे बी कमोडिटी ओपी कंज्यूम कर रहे हैं और ए कमोडिटी ए गुड्स जो है हम ओ आर कंजम्पशन कर रहे हैं ए पॉइंट पर, और उससे अपना एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है IC1 पर जो ए पॉइंट है। अब आप IC1 पर कहीं भी चले जाओ आपका सेटिस्फेक्शन लेवल सेम मिलेगा। क्यों? क्योंकि indifference curve show various combination of two goods which gives equal level of satisfaction of the consumer. तो आपका, आ, आपका पॉइंट ए पर आपके पास में गुड्स बी ओपी है एंड गुड्स ए आपका ओ आर है। अब मैं बात करता हूं पॉइंट बी की। तो पॉइंट बी की अगर आप यहां पर देखें तो यहां पर आपके पास में गुड्स बी तो ओपी ही है, लेकिन गुड्स ए क्या है, कंपेटिवली ओ आर से ज्यादा है, ओ एस है। क्लियर है बच्चे? तो आप ए पॉइंट पे आप जो बंडल का कॉम्बिनेशन कर रहे हैं ए और बी का, और पॉइंट बी पर भी आप एक बंडल का कंजम्पशन कर रहे हैं ए और बी का, तो ए आपका बी तो उतना ही है, लेकिन ए कंपेटिवली आपका IC1 से ज्यादा कंजम्पशन आप IC2 पर कर रहे हैं ए का, कमोडिटी ए का। तो यहां पर इस बंडल में कमोडिटी ज्यादा, दूसरा सेक्रीफाइस हुआ नहीं और एक बढ़ गया और दूसरा सेक्रीफाइस भी नहीं हुआ, तो सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होगा, बढ़ जाएगा। इसलिए कह रहे हैं कि हायर इंडिफरेंस कर्व पे आप जाएंगे तो आप हायर लेवल ऑफ बंडल से कंजम्पशन करते हैं, जिससे सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो जाता है, आपका बढ़ जाता है। क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं इन चीजों को? तो जरा फिर से देखें, ए पॉइंट पर आप ओपी का कंजम्पशन कर रहे हैं और आप गुड बी, आप गुड ए का ओ आर का कंजम्पशन कर रहे हैं। लेकिन जब मैं बात कर रहा हूं बी पॉइंट्स की, तो ए का बी का कंजम्पशन तो आपका ओपी ही है, लेकिन आपका गुड्स ए का कंजम्पशन ओ एस है।
क्लियर है? तो यहाँ पर आपका एक का कंजम्पशन तो बढ़ गया पर दूसरे का कम भी नहीं हुआ, तो ऑल ओवर सेटिस्फेक्शन लेवल आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो हायर इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होता है आपका, हायर होता है। क्योंकि आप एक चीज को समझिए, O S is greater than O R, क्योंकि ओ एस पे जो आप कमोडिटी ए कंजम्पशन कर रहे हैं वो ओ आर कंपेरेटिवली ज्यादा है और दोनों में ये ओ पी ओ पी ही है, तो ज्यादा कमोडिटी का कंजम्पशन कहाँ हो रहा है, बी पॉइंट पर, तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा कहाँ पर मिलेगा, बी पॉइंट पर मिलेगा। तो ओरिजिन से जितना दूर होगा सेटिस्फेक्शन लेवल भी उतना ज्यादा होगा। क्लियर है? Higher indifference curve represents higher level of satisfaction. For example देखें, higher indifference curve represents higher level of satisfaction. Higher indifference curve represents bundles of goods, which means more utility because of monotonic preferences. Consider point A on IC1 and point on IC2. Consumer gets the combination OROP of the two commodities X and Y. At consumer gets the combination OSOP as OS greater than OR. The consumer gets more satisfaction level at IC2. और सबसे ज्यादा किस पर होगा, IC3 पर, IC2 से कंपेरेटिवली ज्यादा होगा। तो रिपीट कर रहा हूं जरा इसको मैं एक बार और। Higher indifference curve represents higher level of satisfaction. Higher indifference curve represents bundle of goods. आपका ये bundles of goods को रिप्रेजेंट कर रहा है, which means more utility because of mono, monotonic preferences. Monotonic preferences होता है जिसमें कि ज्यादा कमोडिटी ए और बी का कंजम्पशन हो रहा हो। Preferences, consider point A, A पे आप देखें ऑन IC1 पर, ऑन पॉइंट IC2 पर आप पॉइंट बी देखें। Consumer gets the combination OR and OP, OR and OP of the two commodities X and Y. At the consumer, इसको आप X और Y भी कह सकते हैं। अगर थ्योरी में X और Y है तो यहाँ X और Y लिख देते हैं, X and Y. At a consumer gets the combination OS and OP, तो OS and आपका OP, clear है, as the OS greater than OR, clear है बच्चे? तो OS is greater than OR, तो आपका IC2 पर एक तो OP का कंजम्पशन कर रहा है और एक OS का कंजम्पशन कर रहा है, और IC1 पर A पॉइंट पर OP और OR एंड B पॉइंट पर OP एंड OS। आपको पता है OS is greater than OR, तो आपको ये रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा है। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, आप IC1 पे आइए और पॉइंट A पर देखिए, तो आपका Y का कितना कंजम्पशन हो रहा है, OP, एंड X का कितना हो रहा है, OR।
अब आईसी टू पर बी पॉइंट पर आइए, आपका वाई कंजम्पशन कितना हो रहा है ओपी एंड आपका एक्स कंजम्पशन कितना हो रहा है ओएस हो रहा है। तो ओएस जो है ओ आर कंपेटिवली ज्यादा है, तो ज्यादा गुड्स का कंजम्पशन हम कहां पर कर रहे हैं आईसी टू पर कर रहे हैं, तो सेटिस्फेक्शन लेवल भी हमारा ज्यादा कहां पर होगा आईसी टू पर होगा। क्लियर है बच्चे? तो आप कह सकते हैं कंक्लूड करके higher indifference curve represents higher level of satisfaction. हाँ जी बच्चों, हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव पे explain the property of indifference curve पे अब हम प्रॉपर्टी नंबर फोर पर आ गए हैं, जो कि कहता है indifference curve can never intersect to each other. मतलब इंडिफरेंस कर्व कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो आइए जरा इसको एक डायग्राम से समझते हैं कि इंडिफरेंस कर्व कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट क्यों नहीं कर सकते हैं। तो आइए जरा डायग्राम में इसको इंटरसेक्ट करवा करके देख लेते हैं कि अगर इंडिफरेंस कर्व ने दो इंडिफरेंस कर्व ने एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर भी दिया तो क्या होगा। फिर वहां से हम समझेंगे एक दूसरे को क्यों नहीं कभी इंटरसेक्ट कर सकते हैं। तो डायग्राम आपके सामने है, आपके पास में एक वाई एक्सिस है, ओरिजिन है और एक्स एक्सिस है, नीचे एप्पल और ये बनाना है। और मैंने दो इंडिफरेंस कर्व लिया, एक मैंने आईसी वन लिया और एक मैंने आईसी टू लिया और मैंने इनको इंटरसेक्ट करवा के देखा पॉइंट ए पर। देखते हैं क्या रिजल्ट आता है इंटरसेक्ट करवाने से। तो बच्चे आप यहां देख रहे हैं आईसी वन पे और आप यहां पे देख रहे हैं कि आपके पास पे आईसी टू पे, तो आपके पास पे कुछ पॉइंट्स हैं। फॉर एग्जाम्पल आप इस चीज को समझते हैं कि एक इंडिफरेंस कर्व पे आप कहीं भी चले जाओ सेम सेटिस्फेक्शन लेवल रहता है। दूसरी बात ये भी आप समझते हैं कि दो अलग-अलग इंडिफरेंस कर्व पे, डिफरेंट इंडिफरेंस कर्व पे डिफरेंट सेटिस्फेक्शन लेवल रहता है, हायर इंडिफरेंस कर्व पर हायर सेटिस्फेक्शन लेवल रहता है। कि दो पॉइंट आपको क्लियर है या नहीं है। पॉइंट नंबर वन क्या है, एक इंडिफरेंस कर्व पे आप कहीं भी चले जाएं सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहता है। और दूसरा पॉइंट क्या है आपका, आपका डिफरेंट इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल डिफरेंट रहता है। ये बात तो आपको क्लियर है। जैसा कि आपको यहाँ पे एग्जांपल में देखें कि आईसी, आईसी वन पे आप जो है बी पॉइंट पर एप्पल का कंजम्पशन ये है एंड बनाना कंजम्पशन ये है, और आईसी टू पर एप्पल तो सेम है बट बनाना ज्यादा है। तो आपको पता है आईसी वन, आईसी टू पर जो सेटिस्फेक्शन लेवल है आपका कंपेटिवली आईसी वन के कंपेटिवली ज्यादा रहेगा। ये बात तो आपको पता है, क्लियर है। तो यहां पर आप इस चीज को जरा देखें, बी पॉइंट पर आपका कोई सेटिस्फेक्शन लेवल है तो आपका ए पॉइंट पर भी सेटिस्फेक्शन लेवल वो रहेगा, सेम रहेगा। क्यों? क्योंकि दोनों के दोनों क्या है, एक ही आईसी कर्व पर है। तो ए पॉइंट और बी पॉइंट पर सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा।
और ये देखें बी पर अगर कुछ है तो वही सेम ए पर भी है, क्योंकि एक ही आईसी वन पर है, और ए पर जितना सेटिस्फेक्शन लेवल है उतना ही सेटिस्फेक्शन लेवल आपका सी पॉइंट पर भी होगा। तो इसका मतलब ये है कि बी का सेटिस्फेक्शन लेवल और ए का इक्वल और ए का और सी का इक्वल है। तो इसका मतलब यही होगा कि बी का सेटिस्फेक्शन लेवल और सी का सेटिस्फेक्शन लेवल इक्वल है, जो कि पॉसिबल नहीं है, क्योंकि दो different indifference curve different satisfaction level को रिप्रेजेंट करेंगे, सेम सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट नहीं करेंगे। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? मैं फिर से रिपीट कर देता हूं जरा। आईसी वन पे बी पॉइंट पर आपको अपना एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, बनाना ये और एप्पल ये। आईसी टू पर सी पॉइंट पर अगर आप जाएँ तो एप्पल तो वही बनाना ज्यादा, तो आपको कंफर्म हो गया है कि आईसी टू पर आपका इंडिफरेंस सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा मिलेगा बी कंपेटिवली, क्योंकि ज्यादा बंडल का कंजम्पशन हो रहा है। लेकिन अगर ये एक दूसरे का इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो क्या हो रहा है जरा समझिए। बी पर जितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला ए पर भी उतना ही सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। क्यों? क्योंकि दोनों को दोनों एक ही आईसी वन पर है और एक इंडिफरेंस कर्व पे कहीं भी चले जाओ सेम सेटिस्फेक्शन लेवल रिप्रेजेंट होता है। और ए पॉइंट पर जितना है उतना ही आपका सी पॉइंट पर है, क्योंकि ए और सी दोनों के दोनों पॉइंट आईसी टू पर भी हैं। और आपको पता लग गया बी जितना ए पर और ए जितना सी पर, तो मतलब कि बी पर और सी का सेटिस्फेक्शन लेवल सेम होगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। दो indifference curve different satisfaction level को रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे, जरा इसमें समझते हैं हम। Indifference curve can never intersect each other as two indifference curve cannot represent the same level of satisfaction level. यहां पर दोनों इंडिफरेंस कर्व क्या रिप्रेजेंट करेगा ऐसे तो same level of satisfaction level, जो कि ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बी पर भी सेटिस्फेक्शन लेवल वही है, ए पर भी वही है, क्योंकि आईसी वन पर है तो एक इंडिफरेंस कर्व पर सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रिप्रेजेंट होता है, और ए पर और सी दोनों पॉइंट आईसी टू पर है तो एक पे सेम, तो सी पर भी वही है जो ए पर है, तो बी और सी पर सेम सेटिस्फेक्शन लेवल है, जबकि दो डिफरेंट इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल आपका डिफरेंट रहता है, सेम नहीं रहता है। तो वही कह रहा है indifference curve can never intersect each other as two indifference curve cannot represent the same level of satisfaction. They cannot intersect each other. It means only one indifference curve will pass through a given point. An indifference map. Satisfaction from A and from B, A और B satisfaction level on IC1 will be the same, क्योंकि दोनों IC1 पर है, A और B से सेम रहेगा। Similarly point A and C on IC2, तो A और C IC2 पर भी है, also give the same level of satisfaction. Means point B and C should also give the same level of satisfaction. This is not possible as B and C lie on the two different indifference curve IC1 and IC2. बात समझ में आया आपको बच्चे? क्लियर है?
आइए जरा फिर से मैं रिपीट कर दूं इसको, क्या कहना चाह रहा है, जो समझाया भी आपको मैंने वही चीज है यहाँ पर। Indifference curves can never intersect each other, ठीक है, as two indifference curve can not represent the same level of satisfaction. क्यों पता है, दूसरे इंडिफरेंस कर्व पर ज्यादा बंडल कॉम्बिनेशन हो रहा है। They can not intersect each other, एक दूसरे को नहीं काट सकते हैं। It means only one indifference curve will pass through a given point on an indifference map. Map. Satisfaction from A, A से सेटिस्फेक्शन लेवल देखो, एंड फ्रॉम B, B से देखो सेटिस्फेक्शन लेवल ऑन IC1, जो कि IC1 पर ही है, will be the same, क्योंकि एक ही इंडिफरेंस कर्व पर सेम सेटिस्फेक्शन लेवल देता है। Similarly point A and point C एक ही इंडिफरेंस कर्व पे IC2, तो वहां पर भी सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा। Similarly point A and C on IC2 also give the same level of satisfaction. Means point B, जब A और B का सेम है और A और C का सेम है तो B और C का सेम होगा। Means point B and C should also give the same level of satisfaction. This is not possible as B and C lie on the two indifference, two, two different indifference curve IC1 and IC2. Clear है बच्चे आपको? तो हमने यहाँ पर क्या पढ़ लिया, पॉइंट नंबर हमने यहाँ पर फोर्थ पढ़ लिया, ठीक है। हाँ जी बच्चों, देखेंगे हमारा question number five, explain the property of indifference curve पे, और लास्ट प्रॉपर्टी हम प्रॉपर्टी नंबर फाइव पे आ चुके हैं। और प्रॉपर्टी नंबर फाइव क्या है? An indifference curve can not touch either axis. Indifference curve किसी भी एक्सिस को कभी टच नहीं करेगा। आप कभी भी इंडिफरेंस कर्व जब ड्रॉ करें तो आप ध्यान रखें कि इंडिफरेंस कर्व को वाई एक्सिस पर टच मत करना और आपको उसको एक्स एक्सिस पे टच नहीं करना है। क्यों नहीं करना है जरा समझिए एक डायग्राम से। फॉर एग्जाम्पल आईसी वन देख रहे हैं वाई एक्सिस पे टच कर रहा है, तो ये हमारे पास में वाई एक्सिस है और ये हमारे पास में एक्स एक्सिस है। वाई पे टच कर गया, तो जब वाई पे टच कर गया हमारा आईसी वन, तो वाई पे तो हम अगर वाई इस पॉइंट पे देखें एल पॉइंट पर, तो यहां पर वाई का कंजम्पशन तो हो रहा है, लेकिन एक्स का कंजम्पशन क्या हो रहा है, जीरो। तो अगर वाई एक्सिस पे टच हो गया तो वाई का कंजम्पशन तो होगा बट एक्स का कंजम्पशन नहीं होगा, जीरो। जबकि इंडिफरेंस कर्व इस अजम्पशन पे काम करता है कि हम दो कमोडिटी के कंजम्पशन का, दो कमोडिटी के कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन करते हैं। लेकिन अगर इसने वाई को टच कर दिया, आपने पढ़ा भी इसकी डेफिनेशन में, indifference curve show various combination of two goods, combination of two goods. अगर वाई को टच कर रहा है तो वाई का कंजम्पशन तो हो रहा है लेकिन एक्स का कंजम्पशन नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर combination of two goods missing है। जबकि इंडिफरेंस कर्व इस अजम्पशन पे ही काम करता है कि हम दो कमोडिटी के कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन करते हैं। क्लियर है? और इसके बाद अगर ये आईसी टू की अगर मैं बात करूं तो ये देखिए एक्स एक्सिस पे टच कर रहा है, तो जब ये एक्स एक्सिस पे टच कर रहा है तो एक्स का तो कंजम्पशन हो रहा है, लेकिन फिर यहाँ पर वाई का कंजम्पशन क्या हो जाएगा, जीरो। वाई इस पॉइंट पर, एम पॉइंट पर वाई कंजम्पशन क्या है, जीरो। तो ये बताता है जबकि हम इस अजम्पशन पे काम करते हैं कि indifference curve टू कमोडिटी के कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन करते हैं। Indifference curve show various combination of two goods which gives same level of satisfaction. तो various combination of two goods, तो कॉम्बिनेशन ऑफ टू गुड्स, तो दो गुड्स का कॉम्बिनेशन होता है। अगर ये IC2 अगर x पे टच कर गया तो x तो कंजम्पशन हो रहा है, लेकिन y क्या हो रहा है, y आपका कंजम्पशन जीरो हो रहा है। तो ये तो सिंगल कमोडिटी हो गया, जबकि टू कमोडिटी का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। क्लियर है? तो इंडिफरेंस कर्व इस अजम्पशन पर रहता है कि हम टू गुड्स के कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन करते हैं। अगर y पे टच कर गया तो फिर एक गुड्स का हो जाएगा, और अगर x पे टच कर गया तो भी एक गुड्स का हो जाएगा, जबकि ये पॉसिबल नहीं है। हमारे कम से कम दो गुड्स का कंजम्पशन हमारे पास पे होना चाहिए। Y को टच कर रहा है तो x का कॉम्बिनेशन जीरो हो गया, और x को टच कर रहा है तो y का जीरो हो गया। तो y पर एक कमोडिटी कंजम्पशन कर रहे हैं एंड x पॉइंट पर भी जहां x को टच कर रहा है वहां पर भी हम सिंगल कमोडिटी कंजम्पशन कर रहे हैं। इसलिए कहते हैं इंडिफरेंस कर्व जो है कभी भी x एक्सिस और y एक्सिस को टच नहीं करते हैं। तो ये वही है fifth point, an indifference curve can not touch each, can not touch either axis. If it touch x axis as IC2, clear है ना, IC2 पे देख रहे हैं, the consumer will be having OM quantity of goods X. तो आपके पास में गुड्स X का तो आपका कुछ ना कुछ तो क्वांटिटी OM X पे, अगर IC2 पे अगर X पे टच कर रहा है तो OM तो कंजम्पशन कर रहा है, बट Y कुछ नहीं कर रहा। Good X and none of Y, Y consumption हो ही नहीं रहा है। Similarly if an indifference curve IC1 touch the Y axis, the consumer will have only OL, OL का कंजम्पशन कर रहा है, क्लियर है, ऑफ Y गुड, और वही Y गुड का, and no commodity of X. Such, such curve are in assumption that the consumer buys two goods in combination, जबकि ये इस अजम्पशन पे काम करता है कि कंज्यूमर दो गुड्स के कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन करेगा। क्लियर है बच्चे? तो बच्चे यहाँ पर हमारा प्रॉपर्टी कंप्लीट हो जाता है, फाइव प्रॉपर्टीज है। क्लियर है? थैंक यू बच्चों, थैंक यू सो मच।